दिवाली के दिन से UTTARKASHI की निर्माणाधीन सुरंग में कैद इकतालीस मजदूर बाहर आ गए हैं। रेड माइनर्स की टीम ने मंगलवार को मजदूरों को सुरंग से बाहर निकालने में सफलता पाई। बीते सत्रह दिनों से कई तरह की टीमें बचाव अभियान में जुटी थी। पहले आगर मशीन से सुरंग में पाइप डाला जा रहा था, लेकिन लक्ष्य से 12 मीटर पहले ही बाधाएं आने की वजह से मशीन काम नहीं कर पाई। इसके बाद रेड माइनर्स की टीम को बुलाया गया, जिसके बाद श्रमिकों को बाहर निकालने में सफलता मिली। UTTARKASHI में सिलक्यारा सुरंग से उनके सफल बचाव की खबर मिलने पर इकतालीस फंसे हुए मजदूरों के परिवार के सदस्यों के चेहरे पर राहत और खुशी भी दिखाई दी। लंबे समय तक हताशा सहने वाले परिवारों ने बचाव का जश्न मनाया। इस बीच मजदूरों की वीडियो भी सामने आई है। उन्होंने वहां की पूरी आपबीती बताई। UTTARKASHI सुरंग से सफलतापूर्वक बचाए गए इकतालीस श्रमिकों में से चिलियानड़ी सोड़ के मजदूर सुबोध कुमार वर्मा ने बताया कि हमें वहां यानी कि सुरंग पर चौबीस घंटों तक खाना पीना और हवा से संबंधित परेशानी हुई। इसके बाद पाइप के द्वारा खाने पीने की चीजें भेजी गई थी। मैं स्वस्थ हूं और कोई परेशानी नहीं है। केंद्र और राज्य सरकार की मेहनत थी जिस वजह से आज मैं निकल पाया। इनके अलावा UTTARKASHI सुरंग से सफलतापूर्वक बचाए गए इकतालीस श्रमिकों में से एक और मजदूर उसी जगह का था। विश्वजीत कुमार वर्मा ने कहा कि जब मलबा गिरा तो हमें पता चला कि हम फंस गए हैं। सभी हमें निकालने के प्रयास में लग गए। हर तरह की व्यवस्था की गई, ऑक्सीजन की, खाने पीने की व्यवस्था की गई। पहले दस से पंद्रह घंटे हमें दिक्कत का सामना करना पड़ा। बाद में पाइप के द्वारा खाना उपलब्ध कराया गया और बाद में माइक भी लगा दिया गया और परिवार से बात भी इसी वजह से हो पाई। लेकिन अब मैं बहुत खुश हूँ। आपको बता दें कि काम करते करते अचानक सुरंग के भीतर मलबा गिरने से इकतालीस मजदूर भीतर फंस गए थे। उन्होंने अपने जीवन के नौ दिन का गुजारा केवल ड्राई फ्रूट्स और चने खाकर भीतर बह रहे श्रोताओं के पानी से किया। उनके पास सोने को बिस्तर नहीं था और ना शौचालय की सुविधा। ऑपरेशन सिलक्यारा में सभी मजदूरों की जिंदादिली एक नजीर बन गई। बारह नवंबर की सुबह करीब साढ़े पाँच बजे जिस वक्त सुरंग में हादसा हुआ तो मजदूरों की आवाज सुनने के लिए केवल चार इंच का एक पाइप ही मध्यम बचा था। पहले सबसे बात हुई तो पता चला कि सभी बच गए लेकिन फंस चुके थे। इसके बाद उन्हें भूख ना लगे उसका भी इंतजाम किया गया जिससे उन्हें भोजन भेजा जा सके। और इस तरह करते करते उन्हें चने, ड्राई फ्रूट्स, दवाइयाँ और साथ ही और भी रोजाना की चीजें उस पाइप के माध्यम से भेजी गई। Bureau report, APTV Bharat.
Latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।